Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज हम एक बहुत ही सॉट आफ्टर MBA college के बारे में बात करने वाले हैं जो कि है FMS Delhi यूनिवर्सिटी का। तो अगर हम बात करें FMS Delhi यूनिवर्सिटी की, सबसे अच्छी बात यह है कि इस कॉलेज की फीस बहुत कम है और प्लेसमेंट्स बहुत ही अमेजिंग ये प्रोवाइड करता है। सो, आज की वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिटेल्स जानेंगे एफएमएस कॉलेज के बारे में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको सारी की सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना बिकॉज हम इंस्टाग्राम पे डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है स्टडी बज। फ्रेंड्स, अगर आप स्टडी बज के पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो आपको इसकी कंप्लीट डिटेल्स हमारी वेबसाइट के ऊपर जो कि है W W W dot Studybuzz dot co dot in वहां जाके मिल जाएगी। वहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। And friends, pen drive course के सबसे अच्छे फीचर्स ये हैं कि ये डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है, आपको ई बुक्स की फैसिलिटी मिलती है, कोई इंटरनेट नहीं चाहिए, सारी टेस्ट सीरीज मिलती है, अनलिमिटेड टाइम आप देख सकते हो, twenty four by seven doubt forum है, बेसिक मॉडरेट एडवांस लेवल के अंदर क्वेश्चंस डिवाइडेड है और सारे के सारे एग्जाम्स को ये कवर करता है। इसी के साथ हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसके अंदर आपको ई बुक्स की फैसिलिटी मिलती है, आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं जो कि basic moderate and advance level तक के होते हैं, आपको सेक्शनल मॉक्स मिलते हैं L R D I verbal and quants के, आपको वीकली जीके के करंट अफेयर्स टेस्ट मिलते हैं, आपको फुल एंड मॉक्स मिलते हैं कैट के, स्नैप के, जैट के, I F T के, एनमैट के, टिसनेट के और बाकी सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के भी। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, आप अपनी डेडलाइन सेट कर सकते हो, क्वेश्चंस को टैग कर सकते हो, अपने डेली एफर्ट्स को एडजस्ट कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, अपने गोल्स को डेली बेसिस पे अचीव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर double nine five eight nine three double seven zero five पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं एफएमएस के बारे में, तो एफएमएस ये कहाँ पे लोकेटेड है और कहाँ पे सिचुएटेड है? दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो बहुत ही फेमस नॉर्थ कैंपस है उसके अंदर ये एफएमएस कॉलेज ये लोकेटेड है। और अगर इंडिया के बेस्ट कॉलेजेस के अंदर बेस्ट MBA colleges की अगर लिस्ट बनाई जाए या हाईएस्ट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वाले कॉलेजेस की लिस्ट बनाई जाए जहां कम फीस देके सबसे हाई प्लेसमेंट्स लगती हैं, तो उसके अंदर डेफिनेटली एफएमएस को टॉप पोजीशन पे आना चाहिए। यहाँ पे इनकी अप्रोच रहती है सिर्फ और सिर्फ कन्वेंशनल मेथड्स की नहीं, यहाँ पे फील्ड वर्क करवाया जाता है, केस स्टडीज करवाया जाता है, इंस्ट्रूमेंटेड फीडबैक करवाया जाता है, इसके अलावा इंटेलेक्चुअल क्यूरियोसिटी को रेज किया जाता है।
दस हज़ार से ज़्यादा इनका एल्यूमिनाई स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है जो इनको एक्सेस देता है इंफॉर्मेशन का, मेंटर्स का एंड करियर का, और जिससे कि आगे फ्यूचर के अंदर बच्चों को नेटवर्किंग के लिए भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर मैं इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात करूं कि एफएमएस कौन सा प्रोग्राम कंडक्ट करवाता है, तो एफएमएस कई सारे प्रोग्राम्स कंडक्ट करवाता है, लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करने वाले हैं इनके फ्लैगशिप प्रोग्राम जो कि है इनका two year full time MBA का प्रोग्राम। और भी कुछ ये प्रोग्राम्स करवाता है, फॉर एग्जांपल एग्जीक्यूटिव MBA करवाता है, ये एग्जीक्यूटिव हेल्थ केयर एडमिनिस्ट्रेशन करवाता है, डॉक्टोरल प्रोग्राम्स भी करवाता है। अगर इसके रिलेटेड आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन या क्वेरी है तो आपको एफएमएस की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर जो भी बच्चे एफएमएस के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी कुछ मिनिमम एलिजिबिलिटी है। उसकी मिनिमम एलिजिबिलिटी ये है कि बच्चों की मिनिमम बैचलर्स डिग्री उन्होंने करी होनी चाहिए after 12 years of formal schooling and minimum 50% marks उनके ग्रेजुएशन लेवल के अंदर होने चाहिए। जो एस सी एस टी बच्चे हैं उनकी जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो पासिंग मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन के अंदर। जो OBC, PWD and CW category के बच्चे हैं उनकी 45% मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन के अंदर। तो जो बच्चे फाइनल ईयर के अंदर होते हैं ग्रेजुएशन के, वो भी एलिजिबल होते हैं अप्लाई करने के लिए। उनका एडमिशन कंफर्म हो जाता है जब उनका फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाता है। इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ कैट एग्जाम ही एक्सेप्ट करता है, इसके अलावा कोई भी एग्जाम ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। एंड आपको एफएमएस का सेपरेट एप्लीकेशन फी और फॉर्म भरना पड़ता है। अगर आपने एफएमएस की सेपरेट एप्लीकेशन फी और फॉर्म नहीं भरा तो एफएमएस आपको एडमिशन के लिए कंसिडर नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, एफएमएस में एडमिशन का प्रोसीजर क्या है इसको भी एक बार हम समझ लेते हैं। तो एफएमएस के लिए अगर हमें एडमिशन चाहिए तो सबसे पहले हमें एफएमएस का सेपरेट फॉर्म भरना पड़ेगा, उसकी एप्लीकेशन फी भरनी पड़ेगी। उसके बाद एफएमएस डिसाइड करेगा और शॉर्टलिस्ट करेगा बच्चों को on the basis of their CAT score जिन्होंने प्रोग्राम के अंदर अप्लाई किया है। जो बच्चे शॉर्टलिस्ट होंगे उनको सब्सीक्वेंट राउंड के अंदर बुलाया जाएगा, जो कि होता है पर्सनल इंटरव्यू का, एक्सटेम्पोर का, एंड आपका जो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस होता है उसके ऊपर डिस्कशन होता है। एंड फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर एक निकाला जाता है और फाइनल कॉम्पोजिट स्कोर के बेसिस पे एक फाइनल लिस्ट बनती है जिसके बेसिस पे एडमिशंस बच्चों को अवार्ड किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि कौन-कौन से सेक्शन को कैट एग्जाम के अंदर कितनी कितनी वेटेज दी जाती है, तो इसके बारे में भी हमें जानना जरूरी है कि क्वांट के सेक्शन को 30% वेटेज दी जाती है, डीआईएलआर को 30% वेटेज दी जाती है एंड वर्बल को 40% वेटेज दी जाती है। एंड जो भी फीमेल कैंडिडेट्स होते हैं उनको एडिशनल 5 मार्क्स भी दिए जाते हैं ताकि जेंडर डाइवर्सिटी को इंप्रूव किया जा सके। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें फाइनल सिलेक्शन के बारे में तो क्या है पैरामीटर्स फाइनल सिलेक्शन के, यानी कि किस किस चीज को कितनी कितनी वेटेज दी जाएगी। तो यानी कि जो भी कैट स्कोर होगा उसको 50% वेटेज दी जाएगी, कैट स्कोर को, परसेंटाइल को नहीं, ठीक है। फिर जो 10th class में मार्क्स हैं उसको 10% वेटेज दी जाएगी, जो 12th class में मार्क्स हैं उसको 10% वेटेज दी जाएगी, जो एसओपी आप लिखोगे फॉर्म सबमिशन के टाइम पे उसको 10% वेटेज दी जाएगी, जो एक्सटेम्पोर राउंड कंडक्ट होगा उसको 5% वेटेज दी जाएगी एंड पर्सनल इंटरव्यू को 15% वेटेज दी जाएगी। एंड जो भी विमेन कैंडिडेट्स इंटरव्यू के अंदर आएंगी या इंटरव्यू के अंदर अपीयर होंगी उनको एडिशनल 5 मार्क्स भी दिए जाएंगे।
अगर फ्रेंड्स हम सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो जो टोटल सीट्स हैं इस कॉलेज के अंदर वो 251 सीट्स हैं, यानी कि जनरल एंड अनरिजर्व कैटेगरी के बच्चों के लिए 101 है, शेड्यूल कास्ट के लिए 37 है, एसटी के लिए 19 है, ओबीसी के लिए 69 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 25 है। और सुपर न्यूमरी सीट्स के बारे में बात करें तो पीडब्ल्यूडी की 12 है, सीडब्ल्यू कैटेगरी की 12 है, फॉरेन स्टूडेंट्स की 12 है, वार्ड कोटा टीचिंग की 6 है, वार्ड कोटा नॉन टीचिंग की भी 6 है। अगर फ्रेंड्स हम कट ऑफ के बारे में बात करें, सिंस ये कॉलेज बहुत कम फीस के अंदर बहुत अमेजिंग प्लेसमेंट्स प्रोवाइड करता है तो डेफिनेटली यहाँ पे कंपटीशन आपको अच्छा खासा देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप इस कॉलेज में कैट के थ्रू अप्लाई कर रहे हो तो आपकी मिनिमम 98 से 99 परसेंटाइल कैट के अंदर होनी चाहिए, तभी आपको इस कॉलेज से सब्सिक्वेंट राउंड्स की कॉल आएगी। और जो रिजर्व कैटेगरी के बच्चे हैं उनकी कट ऑफ है वो वेरी करती है उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। सो जो रिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ रहती है वो 50 से लेकर 90 परसेंटाइल के अराउंड जा सकती है। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो इस कॉलेज की सबसे अट्रैक्टिव चीज है इसका फीस स्ट्रक्चर, क्योंकि फीस इसकी बहुत कम है। फीस इसकी less than fifty thousand rupees per semester है, यानी कि दो साल के चार सेमेस्टर्स की जो फी है वो सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए है। तो यानी कि किसी भी तरीके का कोई फाइनेंशियल बर्डन किसी भी बच्चे के ऊपर क्रिएट नहीं होगा यहाँ पे अगर एफएमएस में उसका एडमिशन हो जाता है तो। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम एफएमएस एज अ कॉलेज के अंदर बात करें कि कितनी सारी एक्टिविटीज यहाँ पे कंडक्ट करी जाती है, तो यहाँ पे बहुत सारी लीडरशिप टॉक्स होती है। आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन के सामने बीसीसीएल के प्रेसिडेंट, साउथ एशिया आरबी के प्रेसिडेंट, मार्केटिंग इंडिया के, आ, उसके बाद हेड ऑफ एक्सपोर्ट्स नेस्ले आते हैं, पार्टनर ईवाई आते हैं, बर्जर, ल्यूसीडियस, पिंकर्टन, नीड इंडिया, उसके अलावा सिटी कॉप, ये सब लीडरशिप टॉक्स भी होती है और बहुत सारी वर्कशॉप्स भी आपको एफएमएस में देखने के लिए मिलेंगी जो कि आईसीआईसीआई बैंक करवाता है या ब्रैड स्ट्रीट करवाता है या marketing for startups by CMO factory F या जनरल मिल्स करवाता है, केपीएमजी करवाता है या डिलॉइट सीवी बिल्डिंग वर्कशॉप्स करवाता है। तो बहुत सारी वर्कशॉप्स भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। अगर फ्रेंड्स हम बात करें सिंस ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आता है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत फेमस है अपनी सोसाइटी कल्चर के लिए, तो वही सोसाइटी कल्चर आपको एफएमएस में भी देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे क्लब्स और सोसाइटीज देखने के लिए मिलेंगे, consulting club, cultural society, finance society, scholastic council, system society, entrepreneurship cell, fiesta, H R and OB society, sports society, marketing society, जिसका पार्ट बन के आप बहुत अमेजिंग अपना सीवी भी इंप्रूव कर सकते हो और बहुत अच्छा एक्सपोजर भी आपको मिलेगा। अगर फ्रेंड्स हम बात करें इसकी प्लेसमेंट्स की तो रिकॉर्ड प्लेसमेंट्स 2022 में देखने के लिए मिली है, यानी कि दो साल की दो लाख रुपए फीस देके अगर हम प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो 100% प्लेसमेंट्स हमें देखने के लिए मिली है। जो मीन सीटीसी है, जो बच्चों का रहा है, जो एवरेज सीटीसी रहा है, वो 32.4 लाख रुपीस लाया है, जो बहुत ही बहुत ही अमेजिंग नंबर है, जो कि इस साल 24% से बढ़ा है। अगर हम मीडियन सीटीसी के बारे में बात करें तो इस बार वो 30 लाख था और वो 25% से इस साल बढ़ा है। अगर हम टॉप 25% अगर बैच के बारे में बात करें तो उनका average placement almost 50 lakh rupees है।
जो कि बहुत ही अमेजिंग नंबर है। शायद ही ऐसा नंबर आपको कहीं और देखने के लिए मिले। अगर हम टॉप 50 परसेंट ऑफ द बैच के बारे में बात करें तो उसकी जो प्लेसमेंट्स है वो 41 लाख के अराउंड गई है, जो अगेन बहुत ही अमेजिंग नंबर है। और 90% बच्चे ऐसे थे इस बैच के जिनकी प्लेसमेंट्स 20 लाख रुपीस पर एनम से ज्यादा की थी। तो यानी कि आप देख सकते हो कि कितनी अमेजिंग प्लेसमेंट्स ये कॉलेज प्रोवाइड करता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम पास्ट ईयर कॉम्पनसेशन स्टैटिस्टिक्स के बारे में देखें तो 2020 और 2021 के अंदर भी अमेजिंग प्लेसमेंट्स इस कॉलेज ने रिकॉर्ड करी है। 2020 में एवरेज प्लेसमेंट 25.6 थी और 2021 के अंदर वो बढ़ के 26.2 हो गई थी। अगर हम वर्क एक्स के अक्रॉस भी देखें तो चाहे कोई फ्रेशर हो, चाहे किसी का थ्री ईयर से ज्यादा का वर्क एक्स हो, जो प्लेसमेंट्स है वो बहुत ही अमेजिंग देखने के लिए मिली है, जो 23 लाख से लेकर ऑलमोस्ट 30 लाख तक की आपको 2021 में देखने के लिए मिली थी और जो कि 2022 में और ज्यादा बढ़ गई। इसके अलावा अगर हम 2021 के डेटा के बारे में और बात करें तो प्रोडक्ट मैनेजमेंट के ऑफर्स के अंदर बहुत अच्छी आपको इंक्रीमेंट देखने के लिए मिला है। जो एवरेज सीटीसी था वो 26.2 था 2021 के अंदर एंड 77% बैच ऐसा था जिसकी 20 लाख से ज्यादा की सैलरी लगी थी। वर्क एक्सपीरियंस प्रोफाइल भी आप देख सकते हो कि मैक्सिमम बच्चे फ्रेशर्स थे, उसके बाद वर्क एक्स वाले बच्चे भी थे। तो यानी कि चाहे आपका वर्क एक्स है या नहीं है, आपके इस कॉलेज में एडमिशन के चांसेस बहुत अच्छे हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि कौन से टॉप रिक्रूटर्स इस कॉलेज के अंदर रिक्रूटमेंट करने के लिए आते हैं तो आप देख सकते हो Aditya Birla group, Airtel, Amazon, Asian Paints, BMW, BCG, Bank of America, Bain, Byju's, Capgemini, Cloudtail, Doctor Reddy, Flipkart, EY, HCL, Hindustan Unilever, IBM, ICICI Bank, Johnson and Johnson, L'Oreal, Kearney, Magic Bricks, Morgan Stanley, Myntra, Purplle, Paytm, Optimum, Optum, Nestle, Qualcomm, Reckitt, Reliance, New, Renew, RPG, Samsung, Tata Sky, Tata Consultancy Services. तो ये सारे top companies, top corporates FMS के अंदर रिक्रूटमेंट करने के लिए आते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताई है एफएमएस के बारे में। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर भी मेंशन कर सकते हो, आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। एंड अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है जहां पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। Thanks a lot friends, all the best, God bless you.